नमस्कार आप देखने हैं प्रदेश का सबसे भरोसे मन नियूज चैनल इंडिया नियूज उत्तर प्रदेश उत्राखंट और मैं हूँ आपके साथ सीमा चौधरी योगे आदेतनाथ सरकार लगतार जबरदस्त एक्षन के लिए जानी जाती हैं सुबे के मुख्या खुद कमान संभालते हैं और तगड़ा एक्षन लेने का काम भी करते हैं लेकिन कुछ अधिकारी ऐसे भी हैं जो सरकार के मन सुवे पार पानी फेडने का काम करते हैं अपनी जेब भड़ने के लिए सरकारे नियमों की धजिया उडाते हैं मतुरा आयोध्या वारा नसी समेत कई धार्मी कस्थलों पर शराब बेची नहीं जाती हैं मुख्य तोर पर वो इलागे जो मंदिर के आसपास आते हो लेकिन साहब नियमों को मतुरा में ताक पर रखा जा रहा है अधिकारीों को जरा भी एक्शन का खौफ नहीं रहता इसलिए आज हम कह रहे हैं चाए की दुकान शराब का काम तो यूपिस सरकार ने भगवान श्रेक्रिश्न की नगरी मतुरा में आने वाले श्रद्धालू भक्तों की आस्था को देखते हुए गोवर्धन बर्चान राधा कुंड नंदगाओं को तेर्थ अस्थल घोशित किया था इन तेर्थ अस्थलों में शराब अंडा मांस जैसे तमाम मादक पदार्थों की बिक्री पर पावंदी लगाई गई थी लेकिन कुछ हरीकारी सरकार की सवी धूमिल करने का काम करते हैं चलिए आपको एक तस्वीर दिखाते हैं जुसमें एक यूवक साफ तोर पर शराब लेता हुआ कैमरे में कैद हो गया है यह तस्वीर आप साफ तोर पर देख सकते हैं कैसे एक युवक शराब हाथ में ले करके शराब की बोतल निकलता है। ये युवक खुले आम शराब ले जा रहा है। तस्वीर मतुरा के गोवरधन की है। यहां प्रमुक तेर्थ अस्थल में संचालित चाई की दुकान पर अंग्रेजी शराब की अवैद रूप से खुले जारी है। इस बीच कईते रहके सवाल भी उठते हैं। सवाल ये कि शराब विक्री का खेल क्या सिस्टम यहां पर फेल है। जिवेदारों पार कब एक्शन लिया जाएगा। सरकारी नियमों की क्यों उड़ाई जा रही है धजिया लोगों की भागणाओं के साथ। पार्ट आखिरकार क्यों? ड्राई एरिया गोवर्धन में कैसे बीची जा रही है शराब? ये तमाम सवाल पूछे जा रहे हैं क्योंकि ये तस्वीर जो सामने आई है उसके लिए ये सभी सवाल काफी जरूरी भी हैं। जब सरकार के द्वारा ड्राई एरिया गूशित किय जाता है बावजूरत इस नहां पर शराब का ये खुला काम कैसे हो रहा है? बहराल इंडिया न्यूज जंके की चोट पर सवाल पूछता था, सवाल पूछता है, सवाल पूछता रहेगा। आज भी इस मुद्धे पर सवाल दागे जाएंगे लेकिन उससे पहले आपको इंडिया न्यूज समवादा ताकि ये रिपोर्ट दिखाते हैं। उन आदी जो तीरते स्तले उनको सामिल किया गया है। यूपी के शियम योगी आदितनात स्रदालू भक्तों की आस्ता को देखते हुए, लगातार ये निर्देश देते आ रहे हैं कि ड्राई एरिये में जो सराव, मीट, अंडा, आदी जो मादक पदार्थ के उनकी विक्र ना हो। लेकिन मत्वरा के गोवर्दन से जो तस्वीरे सामने आई हैं, वो अपने आप में जगजोर देने वाली हैं, स्रदालू भक्तों की आस्ता से खिलवाल कर देने वाली हैं, चूंकि गोवर्दन में जो सराव का ठीक हैं, वो ड्राई एरिया में जो सराव के ठीक हैं उनके नजदिक चाय की दुकान हैं और चाय की दुकानों पर सराब विक्ती नज़र आ रही है चूंकि वहाँ सरदालू भक्त बैठके चाय पीते हैं और इसी दोरान जो सराब अराज तत्व के जो लोग हैं वहाँ से सराब खड़िते हैं कहीं न कहीं सरदालू भक्तों की आस इसे विषय पर ज्यादा जुहानकारी के साथ समवादाता वीरी नाराइन शर्मा हमारे साथ बने हुए हैं वीरी नाराइन क्या जानकारी मिल रही है जो पूरा मामला सामने आता है ड्राइ एरिया में शराब की कुले आम बिक्री हो रही है जिमेदार अधिकारियों के द्वारा किस तरह की प्रतिकिरिया इस पर देखे परकुल सीमा भगवान कृष्टी की नगरी मत्वरा में पर क्या गया डयर्मिटिया इसके बाप जूदभी इस तरीके के तश्थिद्वीर्प होाने आना करी साथी आतकर भरे सवाल ख़़ी में खाले करती है तुकि जह कर दो आपकारी आदकारी और ड्येम की होती है या Nach अदकारियों को अगए को बिल्कुल हला कि वीर्ड आ रहा हैं जिस तरह से आप जानकारी साजा कर रहे हैं से साफतोर पर समझा जा सकता है ये जो शराब के विक्री ज़ारी है चाई के दुकान पर कहा चवारा है कि विक्री ज़ारी हर भावजूद इसके अधिकारी से अवगत नहीं है इससे बड़ी लापरवाही क्या मानी जा सकती है हला कि देखिए जो भी अधिकारी होते हैं उनको सब चीजों की सूचना जरूर होती है कि उनके इलाके में किस तरह से क्या काम चल रहा है बावजूद इसके हला कि जो अधिकारी हैं वो अपना पल रज जारते नजर आ रहे हैं इसके पीछे की वज़य क्या है ये भी जरूर तलाश की जाएगी लेकिन जिमेदारियों पार एक्शन कब तक लिया जाएगा ये एक बड़ा सवाल हैं उटता नजर आ रहा है हलाकि वीर नारायन जो ये तस्वीरे सामने आ रहा है और जस तरीके से खुले तोर पर ये युवक जो है शराब लेकर जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पार मुस्तैयाद पुलिस आफिसर्स को भी प्रशासनिक टीम को भी इस विशय से वरूबरू होंगे बावज चाय की दुकान पर बेकी जा रही है इसको लेकर के आज सुए जब इंडिया नीजी टीम वहां पहुंची तो वहां जब देखा यहाला तो स्रद्दाल उबक चाय की दुकान पर बैटी हुए तो एक युवक वहां गया और जाने के बाद उसने सराब उससे मांगी कि बाई जानकारी की तो आप देख रहे हैं तस्वीरों में तमाम जो स्राब की बोतल है वहां खाली पड़ी हुए थी स्रद्दाल उबक्त को बैटे हुए थे उसके जानकारी में था उसने कहा हम से लेकिन मैं इसको बिखवाता हूं किसकी दुकान है इस तरीके के दुकान चल रही है तो वह भी इस तरीके से पल्ला जारते हैं उन्होंने का चोकीन चार्ज को आप सूचना क्यों देंगे इसको लेकर तो आगरा से कल हमारी बात हुए मैं साब ब्राई एरिया में इस तरीके से तरह दिख रहे हैं तो जैसे जिम्मेदार अध अधिकारियों के बात कहीं जा रही है कि इस जेगे पर इस तरह से काला धंदा चल रहा है उस पर आपको जाना है उस पर कारेवाई करनी है तस्वीरे सामने बावजूद इसके लिखिच शिकायत मांग रहे है वीर नारायन आप इस वक्त लाइव है इंडिया ने उतर पूरे खबर को कवर करते नजर आ रहे हैं जिम्यदार अधिकारी जो भी है एक बार आप उन्हें कॉल करें उनसे जानने की कोशिश करें कि इस पूरे मामले पर उनका क्या कहना अभी कॉल करें आप इस तरीके से बात करते हैं नहीं करते हैं अभी फोन लगा रहे हैं देखिए यह मत्रा जो आपका रियदकारियों को अमने फोन लगाया आप देखते हैं किस तरीके से यह मत्युक्ण आप करें शायरे हो प्लुक्राइश वर्भीस आप कर विद्चा तरीके संवनने पर अब आपके जा रहा हैं अब बात्रफिया तरीके साधिया चाहिए वहाँ को लगाते पर द्ब्स हैं इस पर दिया इसप अब लगा यह लगा अब लगाया है कि अभी यह अब लगा दिये जा रही है अब लगा दिये अब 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 लो बबाद कर रहा हो इंडिया नीस से अब लूदम को सकत receiving गस्तपानίν मुझे बात करने हैं। कि बात करा दिए टेट है था इंसले में यहीं अभी साहब बात करें हम बेटिंग में हैं बेट कर रहे हैं प्यारों साब में फोन उठाया है डीम साफ सिर्फ नम्मर पर बात पूर लिए ताफ की जी दूशे नमर तर जास्काने अभी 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 कर दो कर दो कर दो कि विर्ना राइन साफ तौर पर समझा जा सकता है मामलों से बच्चते नजर आ रहे हैं विप्यारों साफ ने फोन डीम साब बात होने करें कि कह रहे हैं कि दूसरे हो आप बात करते हैं डीजते हैं बेड़ों सब्सक्राइब बता रहे हैं दूसरे फोन कर दिया है प्यार जो उनके अर्दली है प्यार हो है उन्होंने फॉन काड़ दिया है बरकुल तो इसी बात से वीर्न आरायन समझा चाह कता है कि जिमयदार अधिकारी बचते नजरा रहे है इंडिया नायनियूसके टीम का फोन नहीं उठाया गया है आखिर अपनी जिम्यदारी से क्यों भाग रहे हैं अधिकारी ये एक बड़ा सवाल यहां उठता है DMO साहब ने इंडिया निउस का फोन नहीं उठाया लाइफ टेलिविजन पर हमारे सहयोगी कि द्वारा कॉल किया गया और उन्होंने फोन नहीं उठाया फोन से बचते नजर आ रहे हैं, कई तरह के बहाने बनाए जा रहे हैं लेकिन क्या ये बहाने किसी तरह की कोई सफाइ मानी जा सकती है इस पूरे मामले की इस बड़े लापरवाही की क्योंकि जिस 13 तस्तली को बनाने का काम यहां उत्तरप्रदेश की सरकार करती नज़र आ रही है योगी सरकार बार बार जहाँ पर इबात कहती नज़र आ रही है कि मांस मदिरा का पार नहीं किया जायेगा विक्री नहीं होगी इन एरियास। बावजूद इसके इहाँ पर दिंदाडे शराब बेची जा रही है और इस पर जब जब जबिदार अधिकारियों से सवाल पूछे जा रहे हैं तो उनके द्वारा फोन नहीं उठाया जा रहा हमारे सहयोगी का वीर नारायन ये तस्वीरे हमने भी देखी और जस तरीके से आप बार-बार फोन करते नजर आ रहे हैं जमिदार अधिकारी बचते नजर आ रहे हैं इसके बाद क्या कुछ इहाँ पर तस्वीरे और देखने को मिल सकते हैं से पहले जो प्रकेडिया आपके साथ हुई है जब आप इस विशा के बारे में अबगत कराते नसर आये थे फिर उन्होंने क्या कुछ कहा इस विशा पर भी जानकारी दें सब्सक्राइब करें लेकिन जो जुम्मिदारी अधकारी की बनती है उनको देनी चाहिए वह पत्रकार से कहते नजर आए कि आप दो सूचना दे लेकिन आप देख रहे हैं कि आप डियो साब को फ़र फोन लगाए डियो साब नहीं उठाया अब डियम साब को अर्दली ने फो उसके बाद में बात करेंगे और फोन उन्होंने काट दिया तो इस तरीक है कि जो लाप परवाए कही ना कहीं अधकारियों को सब पता है कि किस एरिया में क्या हो रहा है उसके बावजूद भी कोई कारवाई ने जन्याएगी अभी दो दिन पहले जो बगवान स्री कृष् कि बरसाना जो ड्राई एरिया है ड्राई एरिया में प्रादारानी के महल से करीब 200 मिटल के एरिया में सराव के ठेके संचालते अंडे बिख रहे हैं नीच किस्माब दिख रही है जास्टाव पास्टाई की दुकान में परवाए लगातार जो ठेके हैं गोवर्दनों सकता है कि जैसा कि हमारे सयोगी ने कहा कि जमेदार अधिकारियों को अस्थानी जानकारी होती है बाबजूद इसके अगर वो इस पर एक्शन नहीं ले रहे हैं तो साफतोर पर समझा जा सकता है ये बड़ी लापरवाही है ये जान बूझ करके अंदेखा जो है इस मामले क किया जा रहा है वी नारान आपका बहुत शुक्रिया है तमाम जानकारी और तस्वीरे साजा करने के लिए तो चाई की दुकान पर शराब का ये काम जा रही है और इसकी तस्वीरे भी इंडिया निउस उत्तर प्रदेश उत्रा खंट की टीवी स्क्रीन पर आप बार बार ये युवक जो है वो शराब दिन दहाडे लिता नजर आया और उसको ले करके आगे पढ़ता जो आ रहा है किसी तरह का कोई खौफ किसी तरह का कोई डर्क किसी की भे आखों में इस वक्त नजर नहीं आ रहा है